Hello friends, मैं swapnil rege और iso 22000 2018 यानी fsms की सीरीज में आज हम बात करेंगे clause 7.5 documented information की। और इसी क्लॉज में आगे हम देखेंगे इसी के जो सब क्लॉज है creating and updating और लास्ट में control of documented information. इस पूरे क्लॉज को आज हम समझेंगे और ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्लॉज है क्योंकि इसको लेकर बहुत सारा कन्फ्यूज़न रहता है। ये थोड़ा सा एक बार क्लियर हो जाएगा तो आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी रिकॉर्ड जनरेट करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसलिए इस video को थोड़ा ध्यान से देखिएगा और अच्छे से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं clause 7.5 documented information और इसमें जो general बातें कही गई है उसको समझते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्लॉज है 7.5.1 general documented information के बारे में general जो बातें बताई गई हैं उनके बारे में बताता है। सबसे पहले इस चीज़ को समझिए कि documented information होती क्या है या documented information में क्या-क्या चीज़ें शामिल होती हैं। जब भी हम बात करते हैं documented information की तो इसमें कुछ खास तरह के दस्तावेज शामिल होते हैं जिन्हें मिलाकर हम documented information कहते हैं। जैसे सबसे पहले इसमें आता है डॉक्यूमेंट। जो आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते हैं वो एक तरह की documented information है। इसके अलावा रिकॉर्ड, जो रिकॉर्ड आप बनाते हैं ये भी एक तरह का documented information है। इसके अलावा अगर आप किसी तरह की कोई प्रोसीजर बना रहे हैं, कोई प्रोसेस बना रहे हैं, कोई प्रोसीजर अगर आप तैयार कर रहे हैं तो ये भी अपने आप में एक documented information है। साथ ही साथ यदि आप किसी तरह की कोई वर्क इंस्ट्रक्शन बनाते हैं, किसी तरह का कोई वर्क इंस्ट्रक्शन आप बताते हैं, कोई कार्य निर्देश यदि आपके ऑर्गेनाइजेशन में आप बताते हैं तो वो भी एक तरह का documented information है। इसके अलावा यदि आपने कोई एसओपी बनाई है तो ये भी अपने आप में एक तरह का documented information है। इन्हीं को लेकर बताया गया है इस clause 7.5 में कि documented information क्या है और उनको बनाते समय किन-किन चीज़ों का ख्याल रखना है, किन-किन चीज़ों को ध्यान रखना है। तो पहले बुनियादी तौर पर इस चीज़ को समझिए कि ये वो चीज़ें हैं जो documented information में आती हैं। इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती हैं, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इतने तक ही लिमिटेड है, इसके अलावा और भी चीज़ें आ सकती हैं। तो ये है documented information. अब क्लॉज, clause 7.5.1 इस documented information के बारे में क्या कह रहा है, थोड़ा हम उस चीज़ को समझते हैं। देखिए, क्लॉज ये कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन जो कुछ भी इस fsms, इस food safety management system की जो भी रिक्वायरमेंट है, जो कोई से भी documented information बनाने के लिए ये fsms आपसे कह रहा है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन उन सभी डॉक्यूमेंट्स को, उन सभी documented informations को प्रिपेयर करेगी।
मतलब इस food safety management system, इस iso 22000 2018 में आपसे जो जो डॉक्यूमेंट बनाने को कहा गया है, जो जो रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए कहा गया है, जो जो प्रोसीजर्स बनाने के लिए कहा गया है, जो जो एसओपीज बनाने के लिए कहा गया है, वो सभी कुछ आपको बनानी है। ये बात इस क्लॉज में आपसे सबसे पहले कही गई है। आप एक कंपिटेंसी मैट्रिक्स बनाते हैं जो इस और इस स्टैंडर्ड की रिक्वायरमेंट है, तो वो डॉक्यूमेंट आपने क्यों बनाया? क्योंकि ये स्टैंडर्ड कह रहा है, तो आपको वो बनाना है। आप अपने food safety team leader का डिसीजन लेते हैं, आप अपनी एक food safety team बनाते हैं। आप क्यों बना रहे हैं? क्योंकि आपसे iso 22000 कहता है कि आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में food safety team बनानी है, तो कहीं ना कहीं ये क्लॉज की रिक्वायरमेंट है, इस स्टैंडर्ड की रिक्वायरमेंट है। तो जो कुछ भी इस स्टैंडर्ड की रिक्वायरमेंट है, जो कुछ भी इस स्टैंडर्ड में कहा गया है, वो सारी documented information आपको बनानी है। अब इसके बाद जो अगली बात ये कहता है कि सिर्फ आपको FSMS में बताए गए documented information को ही नहीं बनाना है, बल्कि यदि कभी आपको ऐसा लगता है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन की भी कोई रिक्वायरमेंट है, किसी तरह का कोई डॉक्यूमेंट या कोई रिकॉर्ड या कोई प्रोसीजर बनाने की ज़रूरत आपको महसूस होती है जो आपको इस स्टैंडर्ड में नहीं कही गई है, लेकिन आपको अपनी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जब आप अपने लोगों के साथ बातचीत करते हैं, जब आप उनसे किसी प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं, तो आपको ये पता चलता है कि हमें एक खास तरह का रिकॉर्ड बना लेना चाहिए जो हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा, या हमें इस तरह का एक डॉक्यूमेंट बनाना चाहिए, या हमें काम आ सकता है, या हम इस तरह की प्रोसीजर फॉलो करें, या हम इस तरह की वर्क इंस्ट्रक्शन लगाएं। ठीक है, जो कुछ भी आपको अपनी, अपनी सोच से, अपनी समझ से, अपने नॉलेज से आपको जो कुछ भी मिलता है और आपको लगता है कि आपको इम्प्लीमेंट करना चाहिए, तो वो सब भी इस क्लॉज में कहा गया है कि वो भी आपको मेंटेन करना है, वो भी आपको बनाना है, जो आपकी रिक्वायरमेंट है, इस स्टैंडर्ड में नहीं कही गई है, तो वो भी आपको मेंटेन करना है, वैसी documented information भी आपको तैयार करनी है। और लास्ट में अगर किसी तरह की कोई लीगल रिक्वायरमेंट है, कोई लीगल documented information की बात आती है, किसी तरह का कोई लीगल डॉक्यूमेंट बनाना है या कोई लीगल रिकॉर्ड मेंटेन करना है, तो आप उसे भी मेंटेन करें, उसे भी बनाएं। ये बात आपसे clause 7.5.1 में कही गई है। तो ये आपसे बुनियादी तौर पर ये क्लॉज कहता है तीन चीज़ों को आपको मेंटेन करना है। वो documented information जो food safety management system में बताई गई है, वो documented information जो ऑर्गेनाइजेशन को लगता है कि उसके लिए ज़रूरी है, और वो documented information जो लीगल रिक्वायरमेंट में आती है, जो स्टेच्यूटरी और रेगुलेटरी नॉर्म्स के अंतर्गत आती हैं, वो आपको मेंटेन करना है। तो ये बात हुई clause 7.5.1 की। अब हम बात करते हैं clause 7.5.2 जो है creating and updating.
देखिए दोस्तों, ये क्लॉज है 7.5.2, इसमें बात कही गई है क्रिएटिंग एंड अपडेटिंग। इसका क्या मतलब है? देखिए, जब भी आप कोई documented information बनाते हैं, हमने बात करी documented information में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो जब भी आप उन चीज़ों को बनाते हैं तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो ये होती है कि सबसे पहले तो आप फर्स्ट टाइम उस डॉक्यूमेंट को बनाते हैं, कभी ना कभी तो ऐसा होगा जब आप उसे पहली बार बनाएंगे, तो ये जो कंडीशन होती है, ये जो सिचुएशन होती है, ये क्रिएटिंग की सिचुएशन होती है। मतलब आपने एक नया डॉक्यूमेंट, एक नया रिकॉर्ड, एक नई प्रोसीजर क्रिएट करी, पहली बार आपने उसे बनाया। इसके बाद क्या होता है, जब आगे समय बीतता जाता है, आपको कुछ अनुभव होते हैं, आप कुछ नॉलेज लेते हैं, आप कुछ एक्सपीरियंस करते हैं, आप बहुत सारी चीज़ों को पता लगाते हैं और आपको ऐसा लगता है कि अब हमें इस documented information में, इस डॉक्यूमेंट में किसी तरह के कोई बदलाव की ज़रूरत है, इस प्रोसीजर में किसी तरह के कोई बदलाव की ज़रूरत है, तो आप उसे अपडेट करते हैं। समय आने पर आगे चलकर आप उसमें किसी तरह का कोई updation करते हैं, आप उसे अपडेट करते हैं। तो एक ही डॉक्यूमेंट है, एक ही तरह की documented information थी, उसे आपने पहली बार तो क्रिएट किया और आगे भविष्य में इन फ्यूचर आपने उसमें किसी तरह का कोई updation किया। ये दो चीज़ें आप करते हैं। यही बात है क्रिएटिंग एंड अपडेटिंग। डॉक्यूमेंट को क्रिएट करना और डॉक्यूमेंट को अपग्रेड करना या अपडेट करना, ये दो चीज़ें आपसे कही गई हैं। और अब जो बात कहता है क्लॉज, वो ये कहता है कि जब भी आप इस तरह की कोई प्रोसेस करते हैं, आप कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं या आप कोई डॉक्यूमेंट अपडेट करते हैं, तो आपको उसमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना होगा। और वो क्या ख्याल रखना है, अब हम जरा उसकी बात करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम एक छोटा सा पहले एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं, एक फॉर्मेट आपको बना के दिखाते हैं, और उस फॉर्मेट को बना के जब हम आपको दिखाएंगे उसके बाद आपको इस क्लॉज की जो भी रिक्वायरमेंट है स्टेप बाय स्टेप हम समझा देंगे। सबसे पहले इस डॉक्यूमेंट को देखिए, इस फॉर्मेट को देखिए। फॉर्मेट है कंपिटेंसी मैट्रिक्स का, ठीक है। हमने कंपिटेंसी मैट्रिक्स बनाया, ठीक। अब जब ये कंपिटेंसी मैट्रिक्स आपने बनाया, अब इस फॉर्मेट को बनाते समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तरफ तो आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ गया, जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, हमने कहा एबीसी, ठीक है, एबीसी आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। अब इस डॉक्यूमेंट को आप जब बनाएंगे तो आप कैसे बनाएंगे, आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको कुछ इस तरह से ध्यान रखना होगा कि ये डॉक्यूमेंट अपने आप में खुद सब कुछ बोल दे। इस डॉक्यूमेंट को जब आदमी देखे, कोई व्यक्ति देखे, तो वो खुद समझ जाए कि ये डॉक्यूमेंट क्या कहना चाहता है, ये डॉक्यूमेंट किस चीज़ से रिलेटेड है। तो इसका ख्याल आपको रखना है। और आप जब इसे बनाएं तो आप इसे नाम दे डॉक, ये आपका डॉक्यूमेंट है और आप इसे लिखें, आपकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ गया, ठीक। अब क्योंकि ये एचआर डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ मामला है तो आपने स्लैश करके लिख दिया एचआर, ठीक। आपने बनाया कंपिटेंसी मैट्रिक्स, अब आप इसे शॉर्ट में लिख दीजिए सीएम, सीएम आपने लिख दिया। इसके बाद अगर आप देखें तो इसकी सीक्वेंस क्या हो सकती है एचआर डिपार्टमेंट में। अगर आप देखें तो सबसे पहले एचआर डिपार्टमेंट में जो डॉक्यूमेंट आप बनाते हैं वो होता है आपका चार्ट। आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन का चार्ट है वो आपका पहला डॉक्यूमेंट होता है। ऑर्गेनाइजेशन चार्ट की बेसिस पर आप जेडी जेआर बनाते हैं, यानी जॉब डिस्क्रिप्शन, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनाते हैं, और उसके बाद आप कहीं ना कहीं कंपिटेंसी मैट्रिक्स बनाते हैं। तो ये आपके लिए तीसरे नंबर का एचआर डिपार्टमेंट का एक डॉक्यूमेंट हो गया। तो आपने सबसे पहले अपनी ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखा, यहाँ डिपार्टमेंट लिखा, यहाँ अपने डॉक्यूमेंट का नाम लिखा, अब यहाँ पर आप उसका नंबर लिख दीजिए। इससे आपको सुविधा ये हो जाएगी कि आप बड़े इजीली समझ जाएंगे कि ये एचआर डिपार्टमेंट का एबीसी ऑर्गेनाइजेशन का तीसरे नंबर का डॉक्यूमेंट है। सीक्वेंस में अगर मैं देखूं तो ये तीसरे नंबर पर आता है। ये चीज़ यहाँ से क्लियर हो जाएगी। पहली चीज़, अगर आप पहली बार इस डॉक्यूमेंट को बना रहे हैं, आप अगर पहली बार इस डॉक्यूमेंट को बना रहे हैं तो आप यहाँ पे जो रिवीजन नंबर डालेंगे वो आपका होगा जीरो जीरो, क्योंकि अभी तक आपने इसमें कोई रिवीजन नहीं किया है, आप क्रिएट कर रहे हैं। याद रखिए अभी आपकी क्रिएटिंग की प्रोसेस चल रही है, आप पहली बार इस डॉक्यूमेंट को बना रहे हैं तो आपने रिवीजन नंबर डाला जीरो जीरो। अब आप यहाँ पे डालिए रिवीजन डेट। अब आपकी रिवीजन डेट क्या आ जाएगी, जिस डेट को आपने इस डॉक्यूमेंट को बनाया, मान लीजिए आपने बनाया एक चार दो हज़ार बीस, फर्स्ट ऑफ अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी, इसको आपने बनाया तो ये आपकी हो गई रिवीजन डेट। और मान लीजिए आपने इसे उसी दिन इशू कर दिया जिस दिन आपने इसे बनाया, तो आप यहाँ पर इशू डेट भी यही डाल सकते हैं एक चार दो हज़ार बीस। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप जब भी कोई डॉक्यूमेंट बनाए तो उसमें आपको मेंशन करना है, बताना है। इसका फ़ायदा क्या होता है, इसका फ़ायदा समझिए, इससे आपको बेनिफिट क्या मिलेगा। आपका डॉक्यूमेंट जब आपने बनाया, आपने जब क्रिएट किया, तो इसमें आपको एक तो ये पता चल गया कि आप इसे आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आप इसे आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये कहाँ का है, किस डिपार्टमेंट का है, किस ऑर्गेनाइजेशन का है, किस नंबर का डॉक्यूमेंट है, आप आइडेंटिफाई इसे इजीली कर सकते हैं। इसके बाद आप अगर इसे देखें तो इसमें सब कुछ डिस्क्राइब किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन है, इसमें पूरा डिस्क्रिप्शन है, उस डॉक्यूमेंट से जुड़ी हुई हर चीज़ उसमें आ गई है। तो आपके जो documented information है, जो आपने उसे क्रिएट किया, तो उसमें ये चीज़ें शामिल होनी चाहिए। मतलब आपका डॉक्यूमेंट अपने आप को आइडेंटिफाई भी कर दे और डिस्क्राइब भी कर दे। ये सारी चीज़ें उसमें आनी चाहिए, दोनों बुनियादी जो चीज़ें हैं वो उसमें आनी चाहिए। अगर आप इसको देखें तो आपका ये फॉर्मेट इन दोनों चीज़ों को इन्वॉल्व कर लेता है, अपने आप में शामिल कर लेता है। तो पहली चीज़ तो इसमें आपसे ये कही गई है। अगली बात इसमें आती है इसका फॉर्मेट। इसका एक आपने फॉर्मेट बनाया हुआ है, ये इंग्लिश लैंग्वेज में है, इंग्लिश में बना हुआ है, ठीक। और पेपर वर्क है, आप चाहे तो इस पर कंप्यूटर पे भी कर सकते हैं, या आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। और इसमें एक जो आपको आगे चीज़ याद रखनी है, याद रखिए जब ये आपका डॉक्यूमेंट बन गया, इसमें आपको एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि एक इसमें सिग्नेचर आएगा अप्रूव्ड बाय, अप्रूव्ड बाय का एक सिग्नेचर इसमें ज़रूर आएगा। जो भी एक बंदा होगा जो रिस्पॉन्सिबल होगा इस डॉक्यूमेंट को रिलीज़ करने के लिए, इस फॉर्मेट को रिलीज़ करने के लिए, इस documented information को रिलीज़ करने के लिए, जिसकी परमिशन के बाद, जिसके अप्रूवल के बाद, जिसने इसे एक बार देख लिया, उसने इसे चेक कर लिया, उसने देख लिया इसमें कोई गलती नहीं है, उसके बाद इसे रिलीज़ किया, उस व्यक्ति के यहाँ पर साइन आना चाहिए जो अप्रूव्ड बाय में आएगा। यह हो सकता है डिपार्टमेंट का मैनेजर हो, डिपार्टमेंट का जो भी हेड हो, वो इसमें आ सकता है। एक बंदा होगा जो प्रिपेयर करेगा, तो ये प्रिपेयर्ड बाय में एक सिग्नेचर आपके पास आना चाहिए। तो एक प्रिपेयर्ड बाय होगा और एक अप्रूव्ड बाय होगा। किसी भी चीज़ को एक ही व्यक्ति नहीं करेगा। कोई भी documented information जब क्रिएट की जाएगी तो उसमें इस चीज़ का ध्यान रखा जाए, और यदि अपडेट भी की जाती है तब भी आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब जब आप अपडेट करेंगे तो उसमें क्या चेंजेस आ जाएगा। मान लीजिए आपने इसको रिवाइज़ किया और फर्स्ट टाइम आपने इसको रिवाइज़ किया, तो यहाँ आ गया रिवीजन नंबर वन। यहाँ पर जो रिवीजन डेट है, यहाँ पर ये रिवीजन डेट अब चेंज हो जाएगी। मान लीजिए आपने इसे चार महीने बाद चेंज किया तो एक आठ दो हज़ार बीस ये आपकी रिवीजन डेट हो गई। तो आपको इस तरह से अपने क्रिएटिंग और अपडेटिंग करते समय documented information को इन चीज़ों का ध्यान रखना है। वो अपने आप को आइडेंटिफाई कर दें और वो अपने आप को डिस्क्राइब कर दें। साथ ही साथ किसी अप्रूव्ड व्यक्ति के इस पर साइन होना चाहिए जिसने इसे देखा हो और उसके सिग्नेचर यहाँ पर अवेलेबल होने चाहिए। आपकी documented information में इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। तो ये बात आपसे clause 7.5.2 में कही गई है। अब हम देखते हैं कंट्रोल को लेकर कि अपनी documented information को कैसे कंट्रोल किया जाएगा। देखिए दोस्तों, आप लोग जानते होंगे जब भी कोई documented information तैयार की जाती है, चाहे वो कोई डॉक्यूमेंट हो या कोई प्रोसेस हो, रिकॉर्ड में ये नहीं होता। डॉक्यूमेंट और रिकॉर्ड में क्या अंतर है इसको लेकर हमने ऑलरेडी एक video बनाया है, आप उस video को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो जब भी कोई डॉक्यूमेंट होता है या कोई प्रोसेस होती है या कोई वर्क इंस्ट्रक्शन बनाई जाती है तो उसमें दो तरह की कॉपियां यूज़ की जाती हैं। एक तो होती है आपकी मास्टर कॉपी, एक आप बनाते हैं मास्टर कॉपी और एक आप बनाते हैं कंट्रोल कॉपी। तो ये कंट्रोल कॉपी क्यों बनाई जाती है?
मास्टर कॉपी तो वो कॉपी है जो सबके लिए अवेलेबल हो सकती है, एटलीस्ट उनके लिए तो अवेलेबल होती है जिन्हें ये दिखाई जा सकती है, लेकिन ये कंट्रोल कॉपी क्यों रखी जाती है, इस चीज़ को समझिए। मान लीजिए आपने एक मैनुअल बनाया, एक मैनुअल बनाया आपने, और इस मैनुअल की दो कॉपियां हैं, एक मास्टर कॉपी एक कंट्रोल कॉपी है। ये मास्टर कॉपी जो है आपकी वो एफ एस टी एल के पास है, food safety team leader जो है उसके पास है, और कंट्रोल कॉपी जो है वो मान लीजिए एम डी के पास है, मैनेजिंग डायरेक्टर के पास है। इसका कारण ये है कि यदि मान लीजिए इन फ्यूचर इसमें किसी तरह का कोई चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, किसी तरह का कोई यूज़ में बदलाव होता है, इसके इस्तेमाल में अगर किसी तरह का कोई बदलाव होता है, तो एक कॉपी ऑलरेडी आपके पास टॉप मैनेजमेंट के पास अवेलेबल होनी चाहिए, और ये उस कंट्रोल कॉपी की तरह काम करता है। जहाँ से कि ये जो कॉपी है, ये जो आपका मैनुअल है, इसकी जहाँ पे भी ज़रूरत है वहाँ तक इसे पहुँचाया जा सके, इसे अवेलेबल किया जा सके, इसका इस्तेमाल किया जा सके। एक कॉपी आपकी मास्टर कॉपी जो है वो आपके एफ एस टी एल के पास है, कंट्रोल कॉपी आप जिसे और किसी को अगर देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, ठीक है। और ये लिमिटेड लोगों को दी जाएगी, हर किसी को नहीं दी जाएगी। इसका पर्पज़ ये होता है कि ये जहाँ पे ज़रूरत हो वहाँ पे अवेलेबल कराई जाए और जैसा इसका इस्तेमाल करना हो वैसा किया जाए, लेकिन हर किसी को इसका इस्तेमाल करने की या हर किसी को इसे अवेलेबल कराने की परमिशन नहीं होती। इसे कंट्रोल्ड कॉपी कहते हैं, ये आपके पास होनी चाहिए। और यही documented information को लेकर भी कहा गया है कि जो भी documented information होती है उनको आपको कंट्रोल करना है, उनको आपको एक कंट्रोल्ड कॉपी के फॉर्म में भी अपने पास रखना चाहिए। जब आपके पास एक कंट्रोल्ड कॉपी होगी, एक कंट्रोल कॉपी अगर आपके पास होगी तो आप इस इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए इस मास्टर कॉपी में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आ गया, कहीं ज़्यादा इधर उधर मिस यूज़ हो गई या मिस हैंडल हो गई, सपोज, वैसे होना तो नहीं चाहिए लेकिन यदि होती है तो एटलीस्ट कंट्रोल कॉपी से आप इसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आपके पास ये इंफॉर्मेशन प्रोटेक्ट रहेगी, इस इंफॉर्मेशन का लॉस होने से आप बचा सकते हैं, ठीक है। जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है उसका लॉस नहीं होगा, तो इसलिए भी आपको अपने पास एक कंट्रोल कॉपी रखना चाहिए आपके documented information की। ऑर्गेनाइजेशन के पास एक कंट्रोल कॉपी होना चाहिए अपनी documented information की। रिकॉर्ड के मामले में ये नहीं हो सकता क्योंकि रिकॉर्ड एक बार बनता है और वो परमानेंट होता है, उसमें कोई चेंज नहीं होता। डॉक्यूमेंट में हो सकता है, इसलिए डॉक्यूमेंट की आप कंट्रोल कॉपी बना सकते हैं। तो ये बात आपसे एक तो इसमें कही गई है। इसके अलावा इसमें कुछ चीज़ें और आती हैं, जैसे यदि आपके पास आपकी documented information अगर कंट्रोल्ड है तो आप कुछ एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। जैसे अभी हमने बात कही कि अगर आपके पास एक कंट्रोल कॉपी है तो आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर आपको किसी और को करना है। आप किसी और को यदि वो देना चाहते हैं, आप दिखाना चाहते हैं तो आप और को दे सकते हैं। एक चीज़ तो आपके पास ये हो गई। दूसरा, आप उसे स्टोर कर सकते हैं, स्टोरेज हो गया एक तरह से, क्योंकि आपने कंट्रोल कॉपी बनाई और वो एक किसी ऑथराइज पर्सन के पास रखी हुई है, अब वो उसे अपने पास रखेगा, अपने पास सेफ्टी में रखेगा, अपने पास सुरक्षा में रखेगा। जो मास्टर कॉपी है, जो मास्टर पीस है, वो तो इधर उधर चलिए डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है, इधर उधर ट्रेवल कर सकता है, लेकिन जो कंट्रोल कॉपी है वो सिर्फ ऑथराइज पर्सन के पास अपने एक तरह से यूँ कहिए वो स्टोर करके रखते हैं, उसे संभाल के रखते हैं। तो आपकी जो कंट्रोल कॉपी होगी, documented information की जो भी कंट्रोल कॉपी होगी, उससे आपको स्टोरेज का फैसिलिटी मिलती है, आप ये काम आप उससे कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं स्टोरेज से आपका मतलब ये भी हो गया कि आपने उसे प्रोटेक्ट कर दिया, आपने उसे प्रोटेक्शन दे दी, ठीक है। इसके अलावा के अलावा यदि किसी तरह का कोई चेंज हुआ, मान लीजिए किसी तरह का कोई चेंज हुआ, अब जो आपके पास मास्टर कॉपी थी वो तो एज इट इज़ रखी हुई थी, अब कंट्रोल कॉपी के थ्रू आप उसे चेंज कर सकते हैं। मास्टर कॉपी जो आपकी थी वो आपकी मास्टर कॉपी जो है वो अब ऑब्सोलेट फाइल में चली जाएगी, ऑब्सोलेट कॉपी हो जाएगी, लेकिन जो कंट्रोल कॉपी है उसमें आप चेंज करके फिर नई कॉपीज जनरेट कर सकते हैं। आप किसी तरह का कोई चेंज होता है, कोई रिवीजन होता है, तो आप इसकी हेल्प से, कंट्रोल कॉपी की हेल्प से उसे कर देते हैं। ये आपको एक बेनिफिट है। इसके अलावा आप इसमें रिटेंशन डालते हैं और उसको आप किस तरह से उसका आप डिस्पोजिशन करेंगे, आप किस तरह से उसे ख़त्म करेंगे। रिटेंशन का मतलब हो गया कि वो documented information कितने समय तक रखी जाएगी, कितने समय तक हम एक डॉक्यूमेंट को संभाल के रखेंगे। मान लीजिए हो सकता है आप तीन साल रखें या पाँच साल रखें या सात साल रखें, ये डिपेंड करता है। ये बहुत सारी बातें इसमें इंक्लूड होती हैं जिन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम रिटेंशन पीरियड तय करते हैं कि हम कितने समय तक किसी documented information को रखेंगे, ठीक है। अब जब उसका समय खत्म हो गया, अब आप उसको कैसे डिस्पोज करेंगे, आप उसका डिस्पोजिशन कैसे करेंगे, आप उसे कैसे ख़त्म करेंगे, क्या आप उसे किसी मशीन में डालकर उसको ख़त्म करने वाले हैं, उस वो जो कागज़ है उसको कैसे ख़त्म करेंगे, या आपके पास सॉफ्टवेयर में है तो आप उसे कैसे डिस्पोज करेंगे। ये सारी चीज़ें भी इस कंट्रोल कॉपी के थ्रू या आप कंट्रोल जो कर रहे हैं documented information को आप कर सकते हैं। तो ये बातें आपसे इस क्लॉज में 7.5.3 में कही गई हैं। इस तरह ये जो पूरा क्लॉज है documented information का, ये कंप्लीट होता है और clause 7 भी आज यहीं हमारा कंप्लीट होता है। दोस्तों आपसे एक मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। दोस्तों हमने एक हमारा ebook store स्टार्ट किया है जिसमें हम कुछ किताबें लिख रहे हैं हिंदी लैंग्वेज में, ताकि आपको iso और उनसे जुड़ी चीज़ों की जानकारी हम दे सकें। काफ़ी रीजनेबल प्राइजेस में हमने वहाँ पर बुक्स रखी हैं, ई बुक्स रखी हैं। उस बुक्स को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक को दिया हुआ है, आप उस लिंक को क्लिक करें और आप हमारे स्टोर पे विजिट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको किताबें मिल जाएंगी। आगे भी हम और किताबें लिखेंगे और काफ़ी सस्ते रेट में लिखेंगे, इसलिए आप यदि चाहें तो हमारी उस लिंक को सेव करके रख लें, ताकि अगर आप भविष्य में भी, फ्यूचर में भी अगर कोई किताब खरीदना चाहते हैं तो आपको हम प्रोवाइड करेंगे। यदि आप चाहते हैं कि हम किसी टॉपिक पे कोई बुक लिखें तो अब भी आप हमें बताएं, आप हमें कमेंट करके बताएं, तो हम आपके पसंदीदा टॉपिक पे भी आपको बुक लिखकर बताएंगे। तो खैर आज के लिए हमारा video यहीं तक है। अगले video में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you very much.